हमारे यूट्यूब चैनल फिल्मो टीविया पर आपका स्वागत है इस शो की कहानी धानी चोबे की लाइफ पर बेज थी जो की अपने पेरिंस और बड़ी बेहन स्रिष्टी चोबे के साथ लखनव में रहती थी शहर के एक बड़े बिजनसमैन काशिनात पांडे अपने बेटे का रिष्टा स्रिष्टी चोबे के लिए लाते हैं और पूरे परिवार की रजमंदी से उनकी शादी तै हो जाती है शादी के दिन स्रिष्टी को अचानक करण लग जाता है और वो बेहोश हो जाती है और उसकी जगा धानी को मंडब में विठा दिया जाता है जब सब को सचाई पता चलती है तो सब धानी से नफरत करने लगते हैं और इधर स्रिष्टी भी जान जाती है कि उसकी शादी ना होने का क्या कारण है जब उसे भी सब सच पता चलता है तब वो पांडे परिवार में पहुँच जाती है और धानी के खिलाफ साजिशे करने लग जाती है लेकिन इधर द्रूब को धानी से प्यार हो जाता है और ऐसे ही धानी को शो में कई बार मारने की भी कोशिश की जाती है लेकिन धानी एंड तक अपने प्यार के खातिर सबसे लड़ती रहती है धानी और देव्यानी के रोल में थी मेगारे, ध्रूव और देवा के रोल में थे करम राजपाल, सृष्टी के रोल में थी केट की कदम, और रुद्र के रोल में थे अंगद हसीजा शुरुआत में व्यूर्स को शो काफी इंटरस्टिंग लगा, लेकिन कुछ समय के बाद व्यूर्स का इंटरस्ट शो में कम होने लगा और मेकर्स ने शो में फिर से जान लाने के लिए एक लीप भी आड़ किया, लेकिन इससे भी शो की टी आरपी पर कोई खास असर नहीं हो पाया, इसे लिए शो को ओफेर कर दिया गया इस शो की सभी एपिसोड्स कलर्स टीवी की ओफेशियल एप वूट पर अवेलबुल है और ऐसे ही एक्साइटिंग वीडियो देखने के लिए फिल्म और टीविया को सब्सक्राइब करना ना भूलें